दोस्तों, कैसे हो आप सब? आप सभी का मेरे YouTube चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज मैं आप लोगों को gents sweater के बाजू बनाना सिखाऊंगी कि किस तरीके से हम सही शेप में gents sweater की बाजू को बनाते हैं, कितने फंदे हमने यहाँ पे कितने फंदे रखने होते हैं और किस तरीके से हमने बाजू के फंदे यहाँ पे से बढ़ाने होते हैं और कितनी लेंथ हमने इसकी रखनी होती है। जो मैंने इसकी टोटल लंबाई बनाई है, बाजू की मेरी टोटल लंबाई देखो दोस्तों, मैंने इसकी टोटल लंबाई तेईस इंच रखी हुई है। जहाँ से मैंने ये इसके फंदे की घटाई की है वहाँ पे से मैंने इसकी जो लेंथ रखी है बीस इंच इसकी मैंने लेंथ रखी हुई है। देखो दोस्तों यहाँ पे तक। तो फिर स्टार्ट करते हैं इस बाजू को बनाना। इस बाजू का जो मैंने बॉर्डर बनाया है वो मैंने ढाई इंच तक इसका मैंने बॉर्डर बना के रखा हुआ है। बाजू को बनाने के लिए मैंने पहले से ही इस पर फिफ्टी सिक्स फंदे डाल के रखे हैं, छप्पन फंदे डाले हैं और इतना बॉर्डर मैंने बना के रखा है। देखो इस तरीके से नाप लेंगे हम दोनों बाजू के बॉर्डरों को। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया है। इंची टेप से नापने पर ये हमने ढाई इंच तक इसकी लेंथ रखी हुई है। अभी हमने क्या करना है, यहाँ पे हमारी फ्रंट साइड है, यहाँ पे से हमने इकट्ठे ही पांच फंदों को एक ही सिलाई में बढ़ा लेना है। इस तरीके से बढ़ाएंगे फंदों को हम। पहले फंदे को ऐसे ही उतार लेंगे, सेकंड फंदे को हमने सीधा बना लेना है। दो फंदे बनाने के बाद हमने एक फंदा यहाँ पे बढ़ा लेना है। तो यहाँ पे मैं इस तरीके से एक सीधा फंदा बना लूँगी और इसी के बैक साइड से एक फंदा और बिन लूँगी। तो ये मेरे एक फंदा बढ़ गया और यहाँ पे पूरी की पूरी रो हमने सीधी सीधी बना लेनी है। पांच फंदे बढ़ा लेंगे, एक फंदा बढ़ा लिया, एक फंदा मैं यहाँ पे और बढ़ा लूँगी। इस तरीके से एक फंदा सीधा बना लिया तो बैक साइड से नेक्स्ट वाला फंदा भी इसी से हम बढ़ा लेंगे। तो ये दो फंदे हो गए। फिर से हमने पूरी की पूरी सिलाई सीधी सीधी बना लेंगे। आपका जो भी डिज़ाइन है आप वो डालते हुए फंदे बढ़ा लेना।
देखो ये दो फंदे हमने यहाँ पे बढ़ाए थे, एक फंदा यहाँ पे बढ़ाया था और एक फंदा यहाँ पे, एक फंदा हम सेंटर पे बढ़ा लेंगे। इस तरीके से एक फंदा बिन लिया, फिर इसी के बैक साइड से हमने दूसरा फंदा भी बिन लेना है। ये हमारे तीन फंदे हो गए। फिर हम नेक्स्ट वाला जो फंदा बढ़ाएंगे, जो नेक्स्ट वाला फंदा बढ़ाएंगे यहाँ पे मैं एक फंदा और बढ़ा लूँगी। इस तरीके से पहला फंदा और ये बैक साइड से यहाँ पे दो फंदे, तो यहाँ पे मेरा एक फंदा और बढ़ गया, ये मेरे चार फंदे बढ़ गए। और हम एक फंदा लास्ट में बढ़ाएंगे। देखो ये मेरे तीन फंदे बचे हैं, तो यहाँ पे हमने एक फंदा बढ़ा लेना है। एक फंदा सीधा बना लूँगी और एक फंदा बैक साइड से। यहाँ पे मेरे पांच फंदे हो गए और ये बाकी की रो सीधी सीधी बना लूँगी। अभी यहाँ पे हमने पांच फंदे बढ़ा लिए, तो ये मेरे अभी सिक्सटी वन फंदे हो गए, इकसठ फंदे हो गए। बैक साइड से ये पूरी की पूरी रो मैं उल्टी बना लूँगी, तो मैं इसको कंप्लीट कर लेती हूँ पहले। देखो दोस्तों, बैक साइड से सेकेंड रो कंप्लीट कर ली है। अभी हमने यहाँ पे से डिजाइन डालना स्टार्ट कर लेना है और ये रो पे हम कोई भी फंदा नहीं बढ़ाएंगे। तो मैं इसको भी कंप्लीट कर लेती हूँ। देखो दोस्तों, दो रो कंप्लीट कर ली है मैंने। यहाँ पे पांच फंदे बढ़ाए थे, उसके बाद मैंने दो रो कंप्लीट कर ली है। यहाँ पे हमने थर्ड रो है ये हमारी, फिर से हमने यहाँ पे एक फंदा बढ़ा लेना है। पहला फंदा ऐसे ही उतार लेंगे, सेकंड फंदे को सीधा बना लेना है। तीसरे फंदे में से हमने एक फंदा फ्रंट साइड से बिन लेंगे, फिर एक फंदा बैक साइड से। तो ये मेरी एक फंदा बढ़ गया इस साइड को। हमने एक फंदा इस साइड को बढ़ा लेना है और एक फंदा इस साइड को, दोनों साइड हमने एक एक फंदे बढ़ा लेने हैं। हर तीसरी सिलाई पे हम एक एक फंदा बढ़ा लेंगे, मतलब कि दो फंदे, एक इस साइड को और एक इस साइड को, तो दो फंदे बढ़ा लेंगे।
देखो दोस्तों दोस्तों हमने क्या करना है, ग्यारह इंच लेंथ बनाने तक बाजू की हम जब ग्यारह इंच लेंथ बना लेंगे वहाँ पे तक हमने हर तीसरी सिलाई पे दो फंदे बढ़ाने हैं, एक फंदा इस साइड को और एक फंदा इस साइड को, क्योंकि हमने इसको ज़्यादा टाइट नहीं करना है, क्योंकि सर्दियों पे हम स्वेटर के अंदर इनर पहनते हैं। अगर हम इसको एकदम कलाई की नाप का बनाएंगे तो हमारा टाइट हो जाएगा, इसीलिए हम इसको थोड़ा सा लूज ही रखेंगे। उसके बाद हमने हर चौथी या पांचवी सिलाई पे फंदे बढ़ाने हैं। तो मैं ये इसकी जो लेंथ है मैं पहले इसको ग्यारह इंच तक हर तीसरी सिलाई पे मतलब दो दो फंदे बढ़ाऊंगी, एक फंदा इस साइड को और एक फंदा इस साइड को। फिर आप लोगों को दिखाऊंगी कि आगे किस तरीके से बनाना है। तो मैं पहले इसको ग्यारह इंच तक कंप्लीट कर लेती हूँ। दोस्तों ये मैंने इतना बना लिया है। अभी हम इसकी लेंथ नाप लेते हैं। हमने ग्यारह इंच तक बनाना था ये। इसकी लेंथ मैंने ये देखो दोस्तों ध्यान से ग्यारह इंच तक मैंने इसकी लेंथ बना ली है। मैंने हर तीसरी सिलाई पे एक फंदा यहाँ पे और एक फंदा मैंने यहाँ पे बढ़ाया था। अभी मेरे टोटल फंदे यहाँ पे मैंने बना लिए हैं।
दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस, चौबीस, छब्बीस, अट्ठाईस, तीस, बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, उनचालीस, चालीस, चालीस, बयालीस, तैंतालीस, चौवालीस, पैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस, उनपचास, पचास, इक्यावन, बावन, तिरपन, चौवन, पचपन, छप्पन, सत्तावन, अट्ठावन, उनसठ, साठ, इकसठ, बासठ, तिरसठ, चौंसठ, पैंसठ, छियासठ, सड़सठ, अड़सठ, उनहत्तर, सत्तर, इकहत्तर, बहत्तर, तिहत्तर, चौहत्तर, पचहत्तर, छिहत्तर, सतहत्तर, अठहत्तर, उनासी, अस्सी, इक्यासी, बयासी, तिरासी, चौरासी, पचासी, छियासी, सत्तासी, अट्ठासी, नवासी।
नब्बे, एक नब्बे। यहाँ पे मैंने अभी तक जो इसके फंदे बढ़ाए हैं मैंने वो मेरे नाइन्टी वन फंदे हैं, एक नब्बे फंदे हैं। दोस्तों अभी हमने क्या करना है, जहाँ से ये बाजू की घटाई की है हमने, यहाँ तक मैंने बीस इंच तक इसकी लंबाई बनाई है। उसके बाद मैंने इसके जो फंदे हैं उसकी घटाई करना स्टार्ट किया है, बाजू की घटाई करना स्टार्ट किया है। अभी मैंने ग्यारह इंच तक बना लिया है और वहाँ पे तक मेरे नाइन्टी वन फंदे हो गए हैं, एक नब्बे फंदे हो गए हैं। अभी मैंने नौ इंच और बनाना है। ग्यारह इंच कंप्लीट करने के बाद नौ इंच और बना लेंगे। हम क्या करेंगे, हर पांचवी सिलाई पे दो फंदे बढ़ाएंगे, एक इस साइड को और एक इस साइड को, और इसकी जो लेंथ है बीस इंच तक पूरी कंप्लीट कर लेंगे। तो मैं इसको पहले कंप्लीट कर लेती हूँ बीस इंच तक, और मैंने टोटल यहाँ पे एक सौ दस फंदे रखने हैं। तो मैं पहले इसकी लेंथ कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर आप लोगों को दिखाऊंगी किस तरीके से मैंने बनाया है इसको। तो दोस्तों ये मैंने इतना बना लिया है।
और यहाँ पे मैंने 110 फंदे भी कंप्लीट कर लिए हैं। अब मैं इसको नाप के देखूँगी कि ये 20 इंच तक हो गया है या नहीं, क्योंकि मैंने 20 इंच तक ही बनाना था इसको। इस तरीके से इंच टेप से नाप लेंगे। देखो दोस्तों, ये मेरा 20 इंच इसकी लंबाई कंप्लीट हो गई है और मेरे ये 110 फंदे हो गए हैं। अभी मेरा थोड़ा सा बचा है तो मैं इसको कंप्लीट कर लेती हूँ ये वाली रो पहले। देखो दोस्तों, फ्रंट साइड से कंप्लीट कर लिया है मैंने। एक बात मैं बता दूँ, मैं दो तरीके से फंदे बढ़ाती हूँ। पहले मैं दो फंदे स्टार्टिंग के बिन लेती हूँ, उसके बाद तीसरे फंदे में पहले हम सीधा फंदा बिन लेते हैं, फिर बैक साइड से एक फंदा बना लेते हैं। और दूसरा तरीका है, ये जो फंदे के नीचे यहाँ पे ये दिखता है इस साइड को, यहाँ पे एक फंदा यहाँ से उठाने के बाद और यहाँ पे बना लेते हैं। तो आप लोग किसी भी तरीके से फंदे बढ़ा सकते हो। मैं ये नहीं बताया था तो मैंने सोचा कि बता दूँ और ये मैं पूरी रो इसको बना के कंप्लीट कर लूँगी। और यहाँ पे मेरे अभी 111 फंदे हैं और मैंने इसको यहाँ तक बना लिया है। देखो दोस्तों, जो मैंने दूसरा वाला बाजू बनाया था उसकी लेंथ मैंने 20 इंच रखी थी और उसके बाद मैंने फंदे कम किए थे। टोटल लेंथ तेईस इंच थी तो तीन इंच हमने और बनाना है और इसी में ही हमने अपने फंदे भी कम करने हैं। इस पे मैंने बैक साइड से ही फंदे कम किए थे तो मैं इस पे भी बैक साइड से ही फंदों को कम कर लूँगी। बैक साइड है हमारी और फर्स्ट रो है फंदे कम करने की। उसके लिए हम पहले फंदे को और एक सेकंड फंदे को इस तरीके से सिलाई पे ले लेंगे और दो फंदे का एक कर लेंगे। फिर से ये वाला फंदा इसी में रख लेंगे, एक फंदा कम हो गया और एक फंदा और कम कर लेंगे। फिर से इसी पे रख लेंगे दूसरी वाली सिलाई पे और ये दो फंदे कम हो गए, ये तीन और एक फंदा और कम कर लूँगी, चार। ये हमने फर्स्ट पे चार फंदे कम कर लिए हैं और बाकी की रो में उल्टा उल्टा बना लूँगी। आपने जो भी डिज़ाइन डाला होगा उस हिसाब से बना लेना। मेरा बैक साइड पे उल्टा है तो मैं पूरी रो उल्टे उल्टे बना लूँगी। तो मैं ये वाली रो पहले कंप्लीट कर लेती हूँ। देखो दोस्तों, स्टार्टिंग में हमने चार फंदे कम किए थे और पूरी रो बैक साइड से उल्टी बना ली है। लास्ट फंदा है, इसको हमने बुनना नहीं है, इसी तरीके से उतार लेंगे और अब हम इसकी फ्रंट साइड को आ जाएँगे। पहले वाले फंदे में से ये जो उतारा हुआ फंदा है इस तरीके से सिलाई पे ले लेंगे और नेक्स्ट वाले फंदे को इस तरीके से निकाल लेंगे। पहला फंदा कम हो गया, सेकंड फंदे को सीधा बना लेंगे और ये पहले वाले फंदे को सिलाई में से ड्रॉप कर लेंगे। पहले वाले फंदे में से दो फंदे हो गए, फिर से एक फंदा बिन लेंगे और यहाँ पे नेक्स्ट वाले फंदे को सिलाई पे लेके ड्रॉप कर लेंगे। तीन फंदे, एक फंदे और बना लेंगे, पहले सीधा बना लेंगे और ये पहले वाले फंदे में से ड्रॉप कर लेंगे। चार फंदे हमारे कम हो गए यहाँ पे। अभी हमने ये बाकी की रो जैसा हमारा डिज़ाइन होगा उसी तरीके से बना के कंप्लीट कर लेंगे। आपका जो भी डिज़ाइन है आप उस हिसाब से बना लेना। तो मैं अब इसको कंप्लीट कर लेती हूँ फ्रंट साइड से। देखो दोस्तों, सेकेंड रो हमने जो फंदे कम कर रहे थे उस पर हमने यहाँ पे चार फंदे कम किए थे और बाकी की रो हमने जैसा डिज़ाइन था वैसा बना लिया है। ये हमारा लास्ट फंदा है, इसको हम बिना बुने ऐसे ही उतार लेंगे। अब हमारी थर्ड रो है और बैक साइड है। यहाँ पे हमने फिर से पहले वाले जो बिना बुने फंदे में से ऐसे ही उतार लेना है नेक्स्ट वाले फंदे को, और एक फंदा कम कर लेंगे यहाँ पे हम। फिर से हमने ये वाले फंदे को इसी में डाल लेना है और एक फंदा और कम कर लेंगे। ये दो, फिर से ये तीन। यहाँ पे हमने तीन फंदे कम कर लिए हैं और बाकी की रो हम पूरी की पूरी उल्टी उल्टी बना के कंप्लीट कर लेंगे। तो मैं इसको कंप्लीट करती हूँ। देखो दोस्तों, थर्ड रो बैक साइड से कंप्लीट कर ली है, तीन फंदे कम किए थे और पूरी रो हमने उल्टी बना ली है। और यहाँ पे हमारा लास्ट फंदा बचा है, इसको हम बिना बुने ऐसे ही उतार लेंगे। अब फोर्थ रो है और फ्रंट साइड है। यहाँ पे फिर से हमने पहले वाले फंदे में से नेक्स्ट वाले फंदे को इस तरीके से निकाल लेना है और एक फंदा कम कर लेना है। यहाँ पे नेक्स्ट फंदे को सीधा बना लेंगे और ये जो पहला फंदा है इसको हम ड्रॉप कर लेंगे। दो फंदे कम हो गए, फिर से एक फंदा सीधा बनाएंगे, नेक्स्ट वाले फंदे को पहले वाले फंदे में से ड्रॉप कर लेंगे और बाकी की रो जैसा डिजाइन है उसी तरीके से बना लेंगे। तो मैं ये वाली रो बना के कंप्लीट कर लेती हूँ पहले। तो ये हमारी फोर्थ रो फ्रंट साइड से कंप्लीट हो गई है। लास्ट फंदा है, इसको मैं ऐसे ही उतार लूँगी। बैक साइड है हमारी और ये फिफ्थ रो है। फिर से हमने पहले वाले फंदे में से नेक्स्ट वाले फंदे को ऐसे ही निकाल लेंगे और एक फंदा कम कर लेंगे। फिर से हमने ये वाले फंदे को इसी में डाल लेना है और एक फंदा हम पहले कम कर लेंगे। दो फंदे कम हो गए, पहले फंदा जो ड्रॉप किया था सेकंड और ये थर्ड। फिर से हमने तीन फंदे कम कर लेने हैं और ये जो बाकी की रो है इसको मैं उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट कर लूँगी। तो मैं ये वाली रो भी कंप्लीट कर लेती हूँ। देखो दोस्तों, बैक साइड से पूरी रो उल्टी बना ली है और यहाँ पे लास्ट फंदा ऐसे ही उतार लेंगे। और ये हमारी छठी रो है और फ्रंट साइड है। यहाँ पे हमने पहले वाले फंदे में से फिर से नेक्स्ट वाले फंदे को इस तरीके से निकाल लेंगे और एक फंदा कम कर लेंगे। नेक्स्ट फंदे को सीधा बनाएँगे और ये पहले वाले फंदे को छोड़ के नेक्स्ट वाले फंदे को सिलाई पे लेके ड्रॉप कर लेंगे। दो फंदे हो गए, एक फंदा और सीधा बिनेंगे और यहाँ पे ड्रॉप कर लेंगे। तीन फंदे कम हो गए। पहले हमने चार फंदे कम किए थे, फिर तीन और फिर तीन, दो बार तीन तीन फंदे कम किए हैं और एक बार चार फंदे। और ये जो बाकी की रो है इसको मैं जैसा डिज़ाइन है वैसा ही बना लूँगी। तो मैं ये वाली रो भी कंप्लीट कर लेती हूँ पहले। देखो दोस्तों, सिक्स रो फ्रंट साइड से कंप्लीट कर ली है। लास्ट फंदा हम ऐसे ही उतार लेंगे। अब इसकी बैक साइड को आ जाएँगे और ये हमारी सातवीं रो है। फिर से हमने पहले वाले फंदे को इसी तरीके से सेकंड वाले फंदे को निकाल लेना है और एक फंदा कम कर लेना है। फिर से ये वाला फंदा इसी में डाल लेंगे और यहाँ पे हमने दो फंदे कम कर लेने हैं। ये पहला वाला फंदा और ये दूसरा, दो फंदे कम करने थे हमने। और ये जो बाकी की रो है इसको मैं उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट कर लूँगी। तो मैं इसको कंप्लीट कर लेती हूँ पहले। देखो दोस्तों, बैक साइड से सातवीं रो कंप्लीट कर ली है। लास्ट फंदे को ऐसे ही उतार लेंगे। फ्रंट साइड है और ये आठवीं रो है। यहाँ पे हमने पहले वाले फंदे में से ऐसे ही नेक्स्ट वाले फंदे को निकाल लेना है। एक फंदा कम हो गया, नेक्स्ट फंदे को सीधा बना लेंगे और यहाँ पे पहले वाले फंदे को इस तरीके से इस वाली सिलाई पे ले लेंगे और ड्रॉप कर लेना है। दो फंदे कम कर लिए हैं और बाकी की रो हम जैसा डिज़ाइन है वैसा ही बना लेंगे। तो मैं ये वाली रो भी फ्रंट साइड से कंप्लीट कर लूँगी। देखो दोस्तों, फ्रंट साइड से एट्थ रो कंप्लीट कर ली है। लास्ट फंदा ऐसे ही उतार लेंगे। दोस्तों यहाँ पे हमने अभी दो फंदे कम कर लेने हैं। इसी तरीके से हम तीन बार और दो दो फंदे कम कर लेंगे। टोटल चार बार हमने दो दो फंदे कम कर लेने हैं। पहले हमने दो फंदे इस साइड को कम किए थे और दो फंदे इस साइड को कम किए थे। फिर से हमने तीन बार दो दो फंदे कम कर लेने हैं, मतलब कि छः फंदे और कम करेंगे इस साइड को और छः फंदे इस साइड को कम कर लेंगे। हर बैक वाली सिलाई पे यहाँ पे दो दो फंदे कम करेंगे और फ्रंट वाली सिलाई पे यहाँ पे दो दो फंदे कम करेंगे। तो मैं पहले फंदों को कम कर लेती हूँ, फिर आप लोगों को आगे दिखाऊँगी। दोस्तों, यहाँ पे तक मैंने आप लोगों को बताया था, उसके बाद मैंने तीन बार और दो दो फंदे कम किए, मतलब कि छः फंदे कम किए और पहले वाला मिला के आठ फंदे हो गए। टोटल मैंने चार बार फंदे कम किए हैं, दो दो और दो करके, और इस साइड को भी दो दो करके चार बार फंदे कम किए हैं और आठ फंदे कम किए दो दो करके। अभी हमने क्या करना है, बैक साइड से ही पहले वाले फंदे में से ये बिना बुना फंदा है, इसमें से हम ऐसे ही निकाल लेंगे और एक फंदा कम कर लेंगे। अभी हमने एक एक करके फंदे कम करने हैं। तो इसी तरीके से यहाँ पर भी फ्रंट साइड पे ही एक फंदा कम कर लेंगे, बैक साइड उल्टी उल्टी बना लेंगे और फ्रंट साइड पे एक फंदा कम करेंगे। और मैं थोड़ा बना लेती हूँ और फंदे कम कर लेती हूँ, फिर आप लोगों को बताऊँगी कि मैंने एक एक करके कितने फंदे कम किए हैं। तो मैं पहले इसको बना लेती हूँ। देखो दोस्तों, मैंने आप लोगों को यहाँ पे तक बताया था। दोस्तों, एक फंदा यहाँ पे कम किया था, उसके बाद मैंने एक एक करके तीन बार फंदे कम कर लिए थे। टोटल मैंने चार फंदे कम किए एक एक करके, और इस साइड को भी चार बारी फंदे कम किए हैं एक एक करके। और अभी हमने यहाँ पे क्या करना है, बहुत फंदे हैं हमारे, अभी लेंथ भी कंप्लीट नहीं हुई है, तो हमने फिर से तीन फंदे कम करने हैं। बहुत अच्छी शेप आएगी इससे, तो इसलिए हम यहाँ पे तीन फंदों को और कम कर लेंगे। इस तरीके से पहला फंदा कम किया, यहीं फिर से इसी वाले सिलाई पे डाल लेंगे और एक फंदा और कम कर लेंगे। फिर से यहाँ पे एक फंदा और कम कर लेंगे। तीन फंदे कम हो गए और बाकी की रो ये पूरी ही उल्टी उल्टी बना लेंगे। तो मैं पहले कंप्लीट कर लेती हूँ इसको। देखो दोस्तों, बैक साइड से पूरी रो उल्टी बना ली है, लास्ट फंदा ऐसे ही निकाल लेंगे। फिर से हमने यहाँ पे क्या करना है, पहले वाले फंदे में से नेक्स्ट वाले फंदे को ऐसे ही निकाल लेंगे और एक फंदा कम कर लेंगे। फिर से सीधा फंदा बिन लेंगे एक और नेक्स्ट वाले फंदे को ड्रॉप कर लेंगे। इसमें से दो फंदे हो गए। फिर से एक सीधा फंदा, नेक्स्ट वाले फंदे को पहले वाले फंदे से में से ड्रॉप कर लेंगे। तीन फंदे हो गए और बाकी की रो जैसा हमारा डिजाइन है वैसा ही बना के कंप्लीट कर लेंगे। तो मैं ये रो यहाँ तक पहले कंप्लीट कर लेती हूँ। देखो दोस्तों, फ्रंट साइड से पूरी रो कंप्लीट कर ली है। अब इसकी बैक साइड है, हमने क्या करना है, फिर से पहले वाले फंदे में से ऐसे ही इसको ड्रॉप कर लेंगे। अभी हमने दो फंदे कम करने हैं, पहला फंदा कम कर लिया है, अभी एक फंदा और कम कर लेंगे। दो फंदे हो गए, बाकी की रो ये पूरी की पूरी उल्टे उल्टे बना के कंप्लीट कर लेंगे। तो मैं इसको कंप्लीट कर लेती हूँ पहले।
देखो दोस्तों, बैक साइड से पूरी रो कंप्लीट कर ली है, लास्ट फंदा ऐसे ही उतार लेंगे। फिर से हमने यहाँ पे पहले वाले फंदे में से ऐसे ही निकाल लेना है और यहाँ पे भी हम दो फंदे कम कर लेंगे। पहला फंदा कम हो गया, सेकंड फंदे को सीधा बना के एक फंदा और कम कर लेंगे और बाकी की रो जैसा डिजाइन है वैसा बना के कंप्लीट कर लेंगे यहाँ तक। देखो दोस्तों, फ्रंट साइड से पूरी रो कंप्लीट कर ली है, लास्ट फंदा ऐसे ही निकाल लेंगे और हमने फिर से अभी पहले वाले फंदे में से ऐसे ही निकाल लेंगे और यहाँ पे फिर से हमने दो फंदे कम कर लेने हैं। यहाँ पे दो फंदे कम किए थे पहले, अभी फिर से दो फंदे कम कर लेंगे। एक फंदा कम हो गया, दूसरा, अभी पूरी की पूरी रो हम बैक साइड से उल्टे उल्टे बना लेंगे। तो दोस्तों, बैक साइड से पूरी रो बना ली है, लास्ट फंदा ऐसे ही उतार लेंगे और यहाँ पे फिर से हमने इस साइड को दो फंदे कम किए थे और इस साइड को भी दो ही फंदे कम कर लेंगे। पहले वाले फंदे को ऐसे ही निकाल लेंगे और सेकंड फंदे को सीधा बना लेंगे और ये पहले वाले फंदे में से ड्रॉप कर लेंगे और बाकी की रो हम जैसा डिज़ाइन है वैसा ही बना के कंप्लीट कर लेंगे। तो मैं इसको बना लेती हूँ पहले। देखो दोस्तों, फ्रंट साइड से पूरी रो बना ली है, लास्ट फंदा है, इसको हम ऐसे ही उतार लेंगे। इसकी बैक साइड को आ जाएँगे। अभी क्या करना है, पहले वाले फंदे में से ऐसे ही एक फंदा ड्रॉप कर लेंगे और बाकी की रो हमने पूरी उल्टे उल्टे बना लेनी है। अभी हम एक ही फंदा कम करेंगे। तो मैं ये पूरी रो कंप्लीट कर लेती हूँ। देखो दोस्तों, बैक साइड से पूरी रो कंप्लीट करने के बाद हम फ्रंट साइड को आ जाएँगे और यहाँ पे भी हमने एक ही फंदा कम कर लेना है। पहले वाले फंदे में से ड्रॉप कर लेंगे। इस तरीके से बनाने पे बहुत ही सुंदर शेप आती है और पता भी नहीं चलता कि फंदे हमने कहाँ से कम किए हैं। और सिलाई पे भी जब हम सिलाई करेंगे बहुत ही इजी हो जाता है सिलाई को करना। तो मैं ये पहले आधे में बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाऊंगी। देखो दोस्तों, इतना बनाने के बाद मुझे लग रहा है मेरे जो बाजू है उसकी लेंथ कंप्लीट हो गई है। तो हम पहले वाली बाजू के ऊपर इस तरीके से रख लेंगे इसको और अपने जो बाजू है उसको नाप लेंगे कि हमारी लेंथ कंप्लीट हुई कि या नहीं। देखो दोस्तों, ये हमारी बाजू की लेंथ कंप्लीट हो गई है।
और देखो ये कितना सुंदर शेप बन के आया है इसका। तो अब हम पहले इसको, इस सिलाई को अभी यहाँ तक पहले कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊँगी आपको कैसे बनाना है। देखो दोस्तों, इसकी लेंथ कंप्लीट हो गई है और एक बार हम इंची टेप से भी नाप लेंगे, क्योंकि हमने ये टोटल तेईस इंच बनाना था, थर्टी थ्री। तो हम इंची टेप से पहले नाप लेते हैं। देखो दोस्तों, टोटल ट्वेंटी थ्री इंच हमारी लेंथ कंप्लीट हो गई है। तो अब हमने बैक साइड से इसके फंदे कम करने हैं। देखो दोस्तों, पहले हमने चार बार फंदे कम किए, फिर
फिर हमने तीन तीन, दो बार हमने तीन तीन फंदे कम किए हैं।
और उसके बाद हमने चार बार दो दो फंदे कम किए, फिर हमने चार बार ही एक एक फंदा कम किया है और उसके बाद हमने तीन, दो दो और एक इस तरीके से इस साइड को फंदे कम किए और इसी तरीके से इस साइड को भी फंदे कम किए हैं। तो मैं आपको टोटल बता देती हूँ कि मैंने टोटल कितने फंदे कम किए हैं। देखो दोस्तों, ये टोटल मेरे
थर्टी फंदे कम किए हैं, तीस फंदे इस साइड को कम किए हैं और तीस फंदे ही मैंने इस साइड को कम किए हैं।
एक बार और बता देती हूँ दोस्तों, मैंने फर्स्ट सिलाई पे चार फंदे कम किए थे और सेकंड वाली में
तीन और तीन, दो बार मैंने तीन तीन फंदे कम किए हैं।
चार बार दो दो फंदे कम किए हैं और उसके बाद चार बारी मैंने एक एक फंदा कम किया है। उसके बाद मैंने तीन, फिर दो दो, एक इस तरीके से इस साइड को फंदे कम किए। इस साइड को भी मैंने पहले चार फंदे कम किए,
फिर दो बार दो दो फंदे कम किए
और उसके बाद मैंने चार बार दो दो फंदे कम किए और चार बारी एक एक फंदा कम किया है। और उसके बाद मैंने तीन, फिर दो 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 बार मैंने दो दो फंदे कम किए और लास्ट मैंने एक फंदा कम किया है। इस तरीके से
तीस फंदे मैंने इस साइड को कम किए हैं और तीस ही फंदे मैंने इस साइड को कम किए हैं और टोटल मिला के मेरे साठ ही फंदे हैं।
मैंने ये टोटल
तीस सिलाई पे मैंने सारे फंदे कम किए हैं, पंद्रह फंदे
बैक साइड से फंदे कम किए हैं और
पंद्रह बार ही मैंने फ्रंट साइड
से फंदों को कम किया है। इस तरीके से ये मैंने पूरी बाजू को कंप्लीट किया है। अब हमारी ये बैक साइड है और यहाँ पे हमने अभी और यहाँ पे अभी हमारे जितने भी फंदे बचे हैं इसको हम इकट्ठे ही बंद कर देंगे इस तरीके से।
बैक साइड से मैंने फंदों को बंद किया है तो मैं इस पर भी बैक साइड से ही फंदों को बंद कर लूँगी। इस तरीके से दो फंदों को एक ही सिलाई पे डाल के दो का एक कर लेंगे, फिर से इसी सिलाई पे डाल लेंगे, फिर से दो का एक कर लेना है, फिर से इसी सिलाई पे डालेंगे, दो का एक कर लेंगे। इसी तरीके से हमने सारे फंदों को कम कर लेना है। दो का एक कर लेंगे, फिर से इसी सिलाई पे डालेंगे और दो का एक कर लेंगे। थोड़ा सा ढीला ढीला ही फंदों को कम करना है, ज़्यादा टाइट करके फंदों को कम नहीं करना है। तो मैं अभी सारे फंदों को यहाँ पे तक पहले बंद कर लेती हूँ। देखो दोस्तों, ये हमने इस तरीके से सारे फंदों को कम कर लिया है यहाँ पे तक। अभी ये लास्ट फंदा है और इसको हम दो फंदों को पहले एक कर लेंगे और इस वाले फंदे को इस फंदे में से धागे को निकाल लेंगे और थोड़ा सा धागा सिलाई के लिए मैंने कट कर लिया है यहाँ पे। और यहाँ पे मैं एक नोट लगा लूँगी, मतलब कि गांठ लगा लूँगी यहाँ पे इस तरीके से। और ये हमारी पूरी जो बाजू है बनके तैयार हो गई है। और देखो कितनी सुंदर शेप आई है बाजू की, ये देखो इस तरीके से। तो आप लोग भी इसी तरीके से अपने जो जेन्स स्वेटर की बाजू को बना सकते हो। देखो ये दोनों बाजू, अगर आप लोग इस तरीके से बाजू बनाते हो तो बहुत ही सुंदर शेप आती है बनने में भी और दिखने में भी बहुत ही सुंदर लगता है। तो आप लोग इसको ज़रूर ट्राई करना। और अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कर देना, बेल आइकन को भी दबा देना ताकि मैं इस तरीके की कोई भी वीडियो डालूं उसकी नोटिफिकेशन आप तक आ जाए। Thanks for watching.